नेक्स्ट टॉपिक जो है वह है डिजाइन स्पीट जो कि डिजाइन स्पीड क्या है कि ह να पर देशेरी और प्र घल स्पीड ओल्पेद किया जाता है मतलब किसी भी रोड को एक पर्टिकुलर स्पीड के लिए डिजाइन करते हैं उसका सूपर एलिवेशन लोग स्पीड और सूपर एलिवेशन ग्रेडियेंट कर विए सारे चीजों को नेक्स्ट टॉपिक में हम दोग देखेंगे ठीक है तो डिजाइन स्पीड क्या है कि हम लोग देखते होगे कि बोड़ रोड पर क्या लिखा वाई अलग होगा और ये जो स्पीड लिमिट है फो डिपेंड करता है कि हमारा रोड का जो टाइप है ना डिजाइन स्पिड इसाफ़ूर्च बाप रोड एंड टOP schafry of tyren कि fareं कि रोड का टायप हमारा कि सिस्ट रहा है और हमारो जो टिरेन हैं जिस भी या में हम cette Call सभ़ीन एरिया है उस तरह के उसका टोपोक्राफिप क्या है उस पर भी टिपेंड करेगा ठीक है तो हमारा डिजाइन स्पीड है दो चीज पर टीपेंड कर रहा है एक रोड टाइप और टो परफॉग्राफिप पे तो इसके बेसिस पर जो इंडियन रोड कॉंग्रेस है वह स्पेसिफिकेशन देता है कि एक पर्टिकुलर टाइप के रोड पे एक पर्टिकुलर टोपोग्राफी में उसका इस्पीड इतना ही होना चाहिए तो जो हम इंडियन इस पर इंडियन रोड कॉंग्रेस इंडियन रोड कॉंग्रेस इंडियन रोड कॉंग्रेस के नुसार टा मारा क्या है एरिया टोपोग्राफी एरिया टोपोग्राफी किस तरह का प्लेन है प्लेन एरिया है तो वहां पर मैक्सिमाम स्पीड परमिसिबल स्पीड कितना होता है 100 किलो मेटर पर आवर यह स्पीड जितना भी दिखाया लिखा गया हो क्या है किलो मेटर पर आवर में तो plane area है तो कितना होगा speed 100 km per hour rolling train है तो कितना होगा 80 km per hour mountainous area है तो 60 km per hour और hilly area है तो 40 km per hour देख रहे हो जिस तरह से area का जो topography चेंज हो रहा है type of road तो same है सारा NH है लेकिन यही NH अगर हम plane area मनाते हैं तो वहाँ पर हम maximum ज्यादा speed तक उसमें मूब कर सकते हैं लेकिन जैसे कि यह हीली area में क्या होगा ज्यादा कर्ब वहाँ पर ज्यादा होगा turning ज्यादा होगा तो इसलिए वहाँ पर speed का limit 40 ही रखा गया 40 km per hour ठीक है मतलब दोनों चीज़ पर हमारा depend कर रहा है design speed क्या है लोड ground type और टाउप बड़ाफी दोनों पर डिपहने कर ँबादा रोट टाइब तो सेम है लेकिन hier अलग-बादा है तो परमीसेबल या डिशा्थ डिजाइन숙ट क्या है अलग-अलग है rolling train में लग है mountainous train में लग है और वहली ट्रेन में छिक्षी तरह से state highway जो होगा से टेट हावे में plane train में कितना स्पीड होता है मैक्सिमा एक्ट किलो मेटर पर आवर रोलिंग में 65 किलो मेटर पर आवर मॉन्टेनस में 40 कुलो मेटर पर आवर एंड हीली ट्रेन में 30 किलो मेटर पर आवर अधर डिस्टिक रोड के लिए जो होता है specification प्लेन एरिया में 65 रोलिंग में 50 मॉन्टेनस में 30 और हिली में 25 और विलेज रोड के लिए क्या होगा प्लेन एरिया में 50 और रोलिंग में 40 रोलिंग फोटी कीलोमेटर पर आवर मॉन्टेनेस के लिए 29 किलोमेटर पर आवर एंड ही स्पीड करेलेशन और हम लोग आग개 देखेंगे किसथरा से डिपेंद करता है रोड के जोमेट्रिक पे और रोड का जोमेट्रिक डिजाइन ओस वह बैके के स्पीड पर किस तरह से डिपेंड करता है हम लोग आगे पढ़ेंगे जब हम लोग कर देखेंगे और इसका यूज देखेंगे तो डिजाइन किस तरह का वांपे सिख द्रोक किस तरह का ठीक है और इसमेंसेज ज्याधा इंपरेंट जुलेगी नेच और स्च के लिए इसके लिए श्टेट वबंचाय के लिए उसको याद रखना ज्यादा इंपर्टंट है यह ज्यादा एक्जाम अबजेक्टिव पिppen assakram की प्लेन टरेन के लिए नेशनल हाएवे पर स्पीद लिमिट क्या होता है ठीख है टी टा व्रेश्ट लेफ है हम लोग तो देखेंगे ग्रेडियंट के बारे में ठीक है